हाय एवरीवन, अपन देखते हैं आने वाले डेज में निफ्टी कैसे रिएक्ट कर सकता है। बहुत ही बढ़िया लेवल पे है। अपन टॉप डाउन एनालिसिस करेंगे निफ्टी एंड निफ्टी बैंक में, और जो सिनेरियोज मैं बताने वाला हूँ ना, इसमें थोड़ा ये भी बताऊंगा कि अपन बजट डे के का कैसे प्लान कर सकते हैं। तो मेक श्योर वीडियो को पूरा देखना, जहाँ पे भी देखना ईयरफोन लगा के थोड़ा समझो कि कैसे टॉप डाउन एनालिसिस करते हैं। अपन चार्ट पे रिले करेंगे, you know ऐसा नहीं कि कुछ भी खरीद लेंगे, राइट। बजट डे सिनेरियोज के लिए पूरा वीडियो देखना एंड शेयर करना। इस चैनल को ग्रो करते करना चाहते हो तो शेयर करो भाई, और सब्सक्राइब अगर नए हो तो मेक श्योर टू सब्सक्राइब, क्योंकि मैं फ्री में जो ऐसा चीज़ बता रहा हूँ ना आप लोगों को, वो कहीं पे भी नहीं मिलेगा आपको, राइट। जो प्राइस एक्शन का कॉन्सेप्ट मैं बता रहा हूँ, already I have covered a lot of books, I have watched a lot of you know attend a lot of seminars on price action, so it will be all free for you guys here on my YouTube channel. So make sure to support this channel and have a look. Okay guys, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखो ये वन डे टाइम फ्रेम है निफ्टी का, ठीक है भाई। निफ्टी का वन डे टाइम फ्रेम से अगर वीकली टाइम फ्रेम पे जंप करते हो तो थोड़ा विजनरी मैं थोड़ा एनालिसिस बताता हूँ कि लेट से ये जूम डाउन कर दिया मैंने, ठीक है। एंड वीकली टाइम फ्रेम में अगर आप देखो तो टॉप टू जो लोएस्ट न्यूएस्ट स्विंग है ना वीकली टाइम फ्रेम में निफ्टी का, ये ये एरिया है अठारह हज़ार उन्नीस हज़ार का लेवल अराउंड दिस जोन, ठीक है भाई। इससे अगर टॉप अगर आप ड्रैग करोगे फिबोनाची रिट्रेसमेंट, देखो मार्केट में अगर आप जानते हो दुनिया में हर चीज़ फिब लेवल के अकॉर्डिंग गिरता है बढ़ता है, राइट। इस चीज़ का पूरा कॉन्सेप्ट अगर चाहते हो तो मेक श्योर इस वीडियो को शेयर करना और लाइक करना। लाइक टारगेट एटलीस्ट मैं कंसिडर कर रहा हूँ एक हज़ार, एक हज़ार लाइक टारगेट होगा तो मैं फिब रिट्रेसमेंट पे खतरनाक वीडियो बनाऊंगा। देखो जो लोएस्ट स्विंग है ना, लोएस्ट स्विंग, जो न्यू लोएस्ट स्विंग 2023 में 30 अक्टूबर के करीब इस जोन में बना था, वहाँ से मार्केट अगर टॉप बॉटम टू टॉप अगर फिब लेवल लगाओगे तो मार्केट का एक जो हेल्दी रिट्रेसमेंट माना जाता है ना अप ट्रेंड में, ये जोन माना जाता है, which is around कौन सा जोन है, ये गोल्डन जोन मान लो, ठीक है। अराउंड अगर इसको टेक्निकल वाइज में अगर लगाओगे तो ये ये जो हेड है ना अराउंड दिस लेवल, राइट। इसको मैं जूम डाउन, इसको हटा देता हूँ। तो मार्केट अगर कल को लेट से ये जो स्ट्रक्चर मैंने बनाए हैं ना, थोड़ा डीप समझो मैं क्या बता रहा हूँ, कल को जो स्ट्रक्चर बनाए हैं मार्केट में ये तोड़ दे, रिटेस्ट हो जाए तो मार्केट अच्छा खासा प्लम्ब कर सकता है। ये नीचे का गैप आप देख रहे हो बीस हज़ार चार सौ के करीब का ये जो जोन है, ये गैप यहाँ पे आपको गैप पेंडिंग दिख रहा होगा। मार्केट को गैप वैसे भी नहीं पसंद है, स्टिल अगर किसी भी सिनेरियोज में एक डिप चाहिए तो एक अच्छा करेक्शन यहाँ तक माना जाता है अप ट्रेंड में। स्टिल अगर आप वीकली टाइम फ्रेम में भी देखो तो मार्केट प्रॉपर अप ट्रेंड में है। एक ट्रेंड लाइन अगर ड्रॉ करोगे आप लेट से इस पॉइंट से, let me remove that, okay. अगर इस पॉइंट पर्टिकुलर पॉइंट से आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हो, ठीक है भाई, ये पर्टिकुलर पॉइंट से अगर ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हो तो आपको प्रॉपर दिख रहा है अप ट्रेंड में एंड एक रिट्रेसमेंट पेंडिंग इस एरिया तक। ये एरिया एक खतरनाक होल्डिंग वाला जोन होगा, कल को आप अच्छा खासा यहाँ पे पोजीशन ले सकते हो for a holding purpose in a long term, right, for a long period of time. तो ये सिनेरियोज अपन फ्यूचर का प्लानिंग कर रहे हैं। तो निफ्टी इतना भी करेक्ट कर जाए तो आप पैनिक लाइक जैसे अपॉर्चुनिटीज ही होगा स्विंग ट्रेडिंग के लिए, बट स्टिल बहुत ही बड़ा टाइम फ्रेम है तो आप बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी ग्रैब कर पाओगे। अब अपन डेली टाइम फ्रेम पे शिफ्ट करते हैं भाई। डेली टाइम फ्रेम पे आपको भी प्रॉपर दिख रहा होगा यहाँ से एक बाउंस बैक पर्टिकुलर एरिया से 21,820 का जो लेवल है, मैं ऑलरेडी रील्स अपने सेक्शन में डाला था जब मार्केट इस करीब आया था ना, इसके करीब 22,800 के करीब, तो यहीं से अगर जब रिजेक्शन मिला तो मेरा साफ ये टारगेट था बाईस हज़ार, बाईस हज़ार का, बाईस हज़ार दो सौ, बाईस हज़ार चार सौ, सारा टारगेट अचीव होके फिर से बाउंस मिला। यहाँ पे मैंने फिर से अपडेट किया था मेरे Instagram पे चैनल, अगर आप ज्वाइन किए हो तो देखना मैसेज में कि यहाँ से एक बाउंस मिल सकता है, there is a good support around 21,800 का लेवल निफ्टी में, जो कि सेम कंडीशन फॉलो किया। अगर चार्ट देखोगे ना हायर टाइम फ्रेम पे तो आपको बढ़िया ट्रेड मिलते हैं स्विंग ट्रेडिंग में। हम ऑप्शन बाइंग ही लॉस, बायर्स ही लॉस करते हैं बिकॉज बाइंग में you know भाई एक्यूरेसी मार्केट साइड पे चला जाएगा तो भी लॉस कर लोगे, उतना एक्यूरेसी नहीं है, बहुत ज़्यादा प्राइस फ्लक्चुएशन होता है। बट हायर टाइम फ्रेम पे अगर ऑप्शन बाइंग विजनरी मोड में करोगे ना, लेट्स से कि इस पर्टिकुलर पॉइंट पे आएगा तो ही मैं 10 दिन में दो ट्रेड करूंगा, मार्केट यहाँ आएगा तो शॉर्ट करूंगा, यहाँ आएगा तो पुट कॉल बाय करूंगा, वो भी थोड़ा अपने हिसाब से रिस्क लेके प्रॉफिट के पैसे पे, तो बहुत बढ़िया पैसा बनेगा भाई। ऑप्शन बाइंग में भी सेम डे पे you know आप ट्रेंड के साथ चलोगे तो ही पैसे बनेंगे, उसका भी गेम है। प्राइस एक्शन सीखना चाहते हो वो भी बताना, आप मैसेज करो मुझे, ठीक है। अब देखो वन डे टाइम फ्रेम पे आपको जाते हुए दिख रहा होगा मार्केट अराउंड इस लेवल तक 22,800 का लेवल, डायरेक्ट मैं बात करूंगा 22,800 के लेवल पे कल को निफ्टी आता है, गेम समझो कभी भी। और यहाँ पर से कोई वन आवर टाइम फ्रेम में रिजेक्शन मिलता है, डबल टॉप बना के वेरियस स्ट्रक्चर बन गया, शॉर्ट कर सकते हो ऊपर का स्टॉप लॉस लगा के, फर्दर अपन टारगेट इसका मिड पॉइंट अचीव करेंगे विच इज अराउंड 22,300 का लेवल। गेम समझ रहे हो मैं क्या बता रहा हूँ बिगर टाइम फ्रेम पे, अभी बिगर पिक्चर दिखा रहा हूँ। अब smaller picture one hour time frame पे देखो, ये सेम कॉन्सेप्ट आपको निफ्टी बैंक में भी यूज करना है खुद से, ठीक है। अब देखो निफ्टी, निफ्टी में क्या गेम है, यहाँ से अगर आप बॉटम टॉप टू बॉटम लगाओगे तो 50% ब्रेक करके ऊपर जा रहा है। सिंपल सा गेम है, यहाँ मार्केट गैप अप वगैरह खुल के ये कोशिश करेगा तोड़ने का। अब गेम समझो भाई, ये अगर तोड़ दे निफ्टी, ठीक है, अगर ये तोड़ देता है तो वन गो में अगर ये इस तरीके से कैंडल बना के तोड़ेगा ना, तो आप सोचना कि एक ट्रैप हो सकता है। मार्केट इस तरीके से तोड़ेगा तो एक ट्रैप होगा। मार्केट अगर साइडवेज जाएगा, यहाँ पे थोड़ा टाइम स्पेंड कर लेगा, कोई बुलिश स्ट्रक्चर वगैरह के रिटेस्ट कर लेगा, तो फर्दर ये टारगेट अपन अचीव करेंगे अपसाइड का 22,300 का लेवल, बाईस हज़ार तीन सौ, तीन सौ साठ सत्तर का लेवल। यहाँ से फिर से रिजेक्शन एक मिलता है तो फर्दर अपन शॉर्ट कर सकते हैं ये सब टारगेट के लिए, राइट। तो ये गेम प्लान करके समझो, मार्केट अभी अप ट्रेंड में शिफ्ट हो गया है। देखो डाउन ट्रेंड में वन आवर टाइम फ्रेम में था, फिर से मार्केट यहाँ पे चेंज ऑफ स्ट्रक्चर हो गया, ठीक है, ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर में डाउन ट्रेंड शिफ्ट हुआ, अप ट्रेंड में इस पर्टिकुलर पॉइंट पे। अब मार्केट कोशिश करेगा इस वे में फॉर्मेट में ऊपर जाने के लिए, यहाँ पे टाइम कम कर ले, ऊपर जाने लगे 15 मिनट में तो ये टारगेट अचीव करोगे आप धीरे धीरे, you know इसको तोड़ दे ट्रेंड लाइन को, रिटेस्ट हो जाए तो फिर से डाउन ट्रेंड में शिफ्ट हो जाएंगे। तो ये गेम प्लान रखना है आपको आने वाले डेज में मंडे को भी, ठीक है। ये गेम प्लान सिंपल होगा, लाइक अगर प्रोसेस को देखोगे यहाँ से लोअर से टॉप टू, तो ये, ये एग्जैक्टली सेम पॉइंट बार बार मार्केट टच करके नौ सौ पर, नौ सौ पॉइंट भाग जा रहा है निफ्टी, बार बार टच करके आठ सौ नौ सौ पॉइंट अराउंड दिस लेवल है, तो कोशिश करेगा ही करेगा। स्टिल बेयरिश कब होना है भाई, मार्केट अगर बेरिश होना होगा ना आपको तो हमेशा याद रखना जहां पे भी है आप bottom to top fib level लगाना, उसका 50% टूट जाएगा, रिटेस्ट हो जाएगा, तो मार्केट फिर से बेरिश ट्रेंड में शिफ्ट हो जाएगा, दबा के आप शॉर्ट कर सकते हो, ठीक है। ये रहा सिंपल निफ्टी का एनालिसिस एंड स्ट्रक्चर समझने के बाद ही शॉर्ट करना है। मार्केट तब तक फिर से अप ट्रेंड में रहेगा जब तक ये ट्रेंड लाइन नहीं टूटेगा। कौन सा ट्रेंड लाइन सर? ये ऐसे ड्रैग करके बना लेना। मार्केट इसके ऊपर जब तक है, मार्केट इसके ऊपर जब तक है, मार्केट अप ट्रेंड में रहेगा, ये टूटेगा, रिटेस्ट होगा, फर्दर मार्केट शिफ्ट कर जाएगा डाउन ट्रेंड में। ये स्ट्रक्चर समझना बहुत इंपॉर्टेंट। प्राइस एक्शन लोग नहीं समझते हैं, बस ब्लेम करते रहते हैं एक दूसरे को, यार लो ये वो। भाई प्राइस एक्शन समझो कि मार्केट कैसे चलता है, एटलीस्ट वो समझो। अब देखो एक तारीख का, चार तारीख का जो रिजल्ट आएगा तो गेम प्लान क्या है, ट्यूसडे उस दिन, उस दिन है भाई फिन निफ्टी का एक्सपायरी। मैं फिन निफ्टी का थोड़ा चार्ट लगा लेता हूँ, ठीक है, एक बार। एंड वीडियो भाई पसंद आ रहा हो तो लाइक करना, जो प्राइस सेक्शन में बता रहा हूँ। फिन निफ्टी का ये गेम प्लान है, ठीक है। कल को फिन निफ्टी इस जगह पे आके बेरिशनेस दिखाए शॉर्ट कर देना, इस जगह पे आके बेरिशनेस दिखाए शॉर्ट कर देना। स्पेशली बजट वाले दिन का क्या गेम प्लान है वो मैं बताता हूँ। अगर बजट वाले दिन कोई भी वन आवर टाइम फ्रेम का कैंडल ट्रैक करना आप लोग, ये रेड है, let's say this is the one hour time frame का कैंडल जो कि रेड कैंडल है, बहुत गंदा। एंड यहाँ से पुल बैक मिलके फिर से नीचे जाने लगे पंद्रह मिनट में क्लोजिंग में, अपन शॉर्ट करोगे पंद्रह मिनट के हाई के ऊपर का स्टॉप लॉस लगा के फर्दर अपन गर्दा, भाई बजट वाले दिन ना प्रॉफिट होल्ड करना दबा के, तुरंत मत बुक कर लेना, क्योंकि रैली जो आएगा ना गंदा वाला आएगा। जिस भी डायरेक्शन में जाना स्टार्ट हो मार्केट में पंद्रह मिनट का हाई टूटे आप बाई करना, मतलब सही तरीके से सही जगह पे, और जिस भी डायरेक्शन में एक ट्रेंड लाइन टूटे पुट बाई करना। दोनों तरफ भाई डायनेमिक रहना होगा उस दिन। उस दिन अगर होप करोगे ना कि मैं बैठ जाता हूं लेके मार्केट टॉप पे है, गिर जाएगा भाई, मार्केट साइड में भी हो सकता है और भी भाग सकता है, ठीक है। तो कोशिश करना अगर मार्केट ऊपर जा रहा है, एक लो टूटे अपन पुट, पुट बाई करोगे, फर्दर तब तक होल्ड करना जब तक अच्छे खासा डिजायर्ड प्रॉफिट ना मिल जाए। Same goes with the up trend. Up trend में मार्केट अच्छा खासा डिप मिल के फिर बुलिशनेस स्ट्रक्चर बनाना है पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में, प्राइस एक्शन ट्रेडिंग करना भाई, मैं ये कहना चाहता हूँ सिंपल उस दिन बजट वाले दिन। और प्रॉपर मैं एक लॉन्ग स्टार्टल भी करूंगा, लाइक दूर का 500 पॉइंट ऊपर 500 पॉइंट नीचे, निफ्टी निफ्टी बैंक का कॉल पुट बाई करके भी रखूंगा। इस पर भी थोड़ा चंक्स अपन रिस्क लेंगे, बट पूरे कैपिटल पे नहीं ले सकते, राइट। अगर दस हज़ार है तो पाँच हज़ार का कॉल भी बाई करूंगा, पाँच हज़ार का पुट भी बाई करूंगा एक पर्टिकुलर लेवल पर, ठीक है। तो ये रहा सिंपल एनालिसिस भाई। प्राइस एक्शन कैसा लगा मेरा कॉन्सेप्ट बताना, and make sure to subscribe to this channel and share with your friends. I will see you guys in the next video. Till then, do take care. Bye bye.